Hello viewers, welcome back to my channel. आज हम लोग बनाएंगे चॉकलेट ब्राउनी। चॉकलेट ब्राउनी हम लोग बनाएंगे चॉकलेट बिस्किट से। तो मैंने इसके लिए बॉनबॉन बिस्किट यूज़ किया और इसको बनाना बहुत ही आसान है। तो जो बिगनर्स हैं उनके लिए तो बहुत ही आसान है क्योंकि इसमें कोई मैदा मैंने यूज़ नहीं कर रही हूँ और आपका कोई एग भी नहीं यूज़ कर रही हूँ, एगलेस बना रही हूँ। तो झंझट बहुत ही कम है। तो चलिए बनाना स्टार्ट करें। इसको बनाने के लिए मैंने एक पैकेट बॉनबॉन बिस्किट लिया। आप चाहे तो कोई भी चॉकलेट बिस्किट यूज़ कर सकते हैं, नहीं तो नॉर्मल बिस्किट भी यूज़ कर सकते हैं। तो हम लोग बिस्किट ले लिया एक पैकेट, इसको हम लोग ग्राइंडर में जा डाल के, थोड़ा मिक्सी में डाल के एकदम महीन पाउडर बना लेंगे। आप चाहे तो इस पोजीशन में छान भी सकते हैं, लेकिन मैं लास्ट में छानूंगी, इसलिए मैंने अभी छाना नहीं है। तो इसको मैंने पाउडर बना लिया, बोल में ट्रांसफ़र कर लिया। इसके बाद मैंने वार्म मिल्क डाल रही हूँ, थोड़ा सा गर्म ही डालिए तो इसमें क्या है ना अच्छा से मिक्स हो जाएंगे और केक भी बहुत ही सॉफ्ट बनेंगे, ब्राउनी बहुत ही सॉफ्ट टेक्सचर बनेंगे। तो और इसको जो पाउडर है वो भी अच्छा से मिक्स होके स्मूथ बैटर बन जाएंगे। इसके बाद मैंने मोटे वाला वो जो शुगर है, जो नॉर्मल शुगर घर में यूज़ होती है वैसा ही यूज़ किया, क्योंकि दूध गर्म है ना तो बहुत ही अच्छे से मेल्ट हो जाएंगे। आप चाहे तो पाउडर शुगर भी यूज़ कर सकते हैं। इसमें मैंने हाँ एक टीस्पून कॉफ़ी पाउडर यूज़ कर रही हूँ। कॉफ़ी पाउडर ज़रूर डालिए तो इसको ब्राउनी का जो स्मेल है बहुत ही अच्छा फ्रेगरेंस आते हैं। देखिए कितना अच्छा से हम लोग मिक्स कर रहे हो ना, क्योंकि गर्म है तो अभी अच्छा से मिक्स हो जाएंगे, कॉफ़ी भी अच्छा से मिक्स हो जाएंगे। अभी हम लोग थोड़ा कोका पाउडर भी यूज़ करेंगे। कोका पाउडर हम लोग टू टीस्पून ले रही हूँ, इसको भी अच्छा से हम लोग मिक्स करेंगे। इसका बाद मैंने थोड़ा सा वनीला एसेंस यूज़ कर रही हूँ। आप चाहे तो इसको स्किप भी कर सकते हैं, क्योंकि बिस्किट में तो वनीला फ्लेवर होती है, नहीं तो एग भी यूज़ नहीं कर रहे हूँ तो एग यूज़ नहीं करें तो अंडा यूज़ नहीं करने से तो उतना ख़राब स्मेल भी नहीं आने के चांसेस है। इसके बाद मैंने baking powder half teaspoon use कर रही हूँ। ज़्यादा यूज़ करने का ज़रूरत नहीं है क्योंकि हम लोग मैदा यूज़ नहीं कर रहे हो तो इसको फूलने का चांसेस उतना ये नहीं है, जल्दी फूल जाते हैं। थोड़ा सा बेकिंग पाउडर डालने से ही बहुत जल्दी फ्लैपी बन जाते हैं, इसके लिए आपको कोई ज़्यादा डालने का ज़रूरत नहीं है। इसके बाद मैंने कुकिंग ऑयल डाल रही हूँ फोर टेबल टीस्पून। आप चाहे तो मेल्टेड बटर भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन ऑयल में थोड़ा मॉइस्चर अच्छा रहते हैं केक का, इसलिए मैंने ऑलवेज़ प्रेफर करती हूँ जैसे ऑयल यूज़ करना केक में, और नहीं तो मेल्टेड बटर और ऑयल आधा आधा हाफ हाफ यूज़ कर सकते हैं अपने। तो अभी हमारा बैटर रेडी है, इसको साइड में रख देंगे और एक बेकिंग ट्रे लिया। बेकिंग ट्रे को हम लोग थोड़ा सा ग्रीस कर लेंगे, थोड़ा सा कुकिंग ऑयल डाल के इसको ग्रीस कर लेंगे। ग्रीस करने के बाद हम लोग इसको बैटर को और उसके ऊपर डाल देंगे तो बहुत ही आसानी से हम लोग का वो निकाल आ जाएंगे। जब बेकिंग कर, करने के बाद जो होती है ना वो बहुत ही अच्छा से निकाल आते हैं। तो इसीलिए हम लोग बटर पेपर यूज़ करना ज़रूरी है तो ट्रे से अच्छा से निकाला जाते हैं। तो आप देखिए हम लोग बैटर को स्टेन कर रही हूँ, छान रही हूँ अच्छा से। ऐसा छान लीजिए तो इसका अंदर गुठलियाँ लम्स रहने से कोई चांसेस नहीं है, लम्स नहीं रहेंगे। बिस्किट का कोई टुकड़ा फुकड़ा रह जाए तो वो भी निकल आती है। तो ये बहुत ही अच्छा से बेक होते हैं और बेकिंग के बाद बहुत ही अच्छा ब्राउनी बन जाते हैं। तो हम लोग अभी इसको बेक करने के लिए रेडी है। 170 डिग्री टेम्परेचर में हम लोग ट्वेंटी मिनट्स हम लोग इसको बेक करेंगे। तो मैंने माइक्रोवेव का अंदर इसको डाल दिया। आप देखिए कितना जल्दी बन जाएँगे। अब ऐसा सेटिंग कर लीजिए आपका माइक्रोवेव में। उसके बाद देखिए कितना जल्दी बन गए ना, हमारा केक बेक हो गई। ना यमी एंड टेस्टी है ना, इसको थोड़ा टेस्ट करेंगे बेक हो किया कि नहीं। अब देखिए टूथपिक डालने से एकदम क्लीन आ रहा है, इसका मतलब ये पूरा बेक हो गई। तो अभी इसको एंजॉय करना है, थोड़ी देर बाहर रख के उसको एंजॉय करना है। Thank you for watching, फिर मिलेंगे, बाय बाय।